नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. आज बनाएंगे Andaman Nicobar आइलैंड का बहुत ही tasty fish curry. ये बनाना थोड़ा अलग है मगर बहुत ही इजी है। आप लोग इस रेसिपी को एक बार खा के देखिए, बार बार मन करेगा इस रेसिपी को बनाने के लिए। तो दोस्तों इस रेसिपी को लास्ट तक देखिए। अगर चैनल पे नया आए हैं, रेसिपी को देख के पसंद आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक भी कर दीजिएगा। तो चलिए रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैं पाँच पीस sea fish ले लिया हूँ। आप लोग चाहे तो रिवर fish भी ले सकते हैं। तो fish को पहले से पानी से धो के साफ कर लिया और इसके अंदर दे दिया वन टीस्पून नमक, वन टीस्पून दे दिया हल्दी पाउडर और आधा teaspoon Kashmiri red chilli powder. तो इन तीन मसालों को दे के अच्छे से इस fish को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और देखिए जितना अच्छे इस मसाले के साथ fish अच्छे से मिक्स्ड होगा, इसका टेस्ट भी बहुत ही बढ़िया आता है। और इस fish को 15 मिनट्स के लिए रेस्ट में रख देंगे। दूसरी तरफ गैस ओवन में एक नॉनस्टिक का पैन बिठा दिया, इसके अंदर दे दिया फाइव टेबल स्पून के करीब mustard oil. तेल जब थोड़ा गर्म हो गया तो इस गर्म तेल के अंदर इस fish को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इसको ज़्यादा करवा करके फ्राई करने का ज़रूरत नहीं है, एकदम आ, मतलब लो टू मीडियम फ्लेम में एकदम हल्का फ्राई करेंगे। तो देखिए हल्का फ्राई करने से क्या होता है, ग्रेवी जो होता है मतलब कड़ी जो बनता है उसमें fish का टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। तो देखिए मेरा एक तरफ अच्छे से फ्राई हो चुका है। उसके बाद मैं और एक बार इसको पलट दे रही हूँ और थोड़ा सावधानी से पलटना पड़ता है, नहीं तो टूट सकता है। तो मैं अच्छे से देखिए कितना बढ़िया सा कलर आया है फ्राई होने के बाद। ठीक ऐसा ही फ्राई करना है, ज़्यादा कड़वा करने का ज़रूरत नहीं है। तो इसी हिसाब से मैं दोनों तरफ अच्छे से पलट के फ्राई कर लिया और इसके बाद इस fish को अलग एक बर्तन में फ्राई करने के बाद रख देंगे। मेरे पास पाँच पीस fish था तो सारे fish को अच्छे से फ्राई कर लिया हल्का करके और एक अलग बर्तन में मैं रख दिया। तो देखिए अच्छे से फ्राई हो गया, देखने में भी बहुत अच्छा लग रहा है। दूसरे तरफ मैं एक गैस ओवन में कढ़ाई बिठा दिया हूँ, इसके अंदर दे दिया 20 ग्राम के करीब mustard oil. तो इस mustard oil थोड़ा जब गर्म हो गया इसके अंदर दे दिया आधा टीस्पून दे दिया मेथी का दाना, आधा टीस्पून दे दिया सरसों का दाना, मतलब काला वाला जो सरसों होता है। तो इसको दो से तीन मिनट तेल के अंदर रखने के बाद थोड़ा सा curry leaves जो है, कड़ी पत्ता, उसको इसके अंदर डाल देंगे। तो इसके बाद मैं तीन मीडियम साइज़ का प्याज को एकदम बारीक काट लिया था। इस प्याज को इस गरम तेल के अंदर देखिए अच्छे से मीडियम फ्लेम में फ्राई करना है। प्याज को अच्छे से फ्राई करने से क्या होता है, ग्रेवी का कलर भी बहुत बढ़िया आता है। और इसको सात से आठ मिनट तक फ्राई करेंगे। और दूसरी तरफ मैं थोड़ा सा इमली ले लिया हूँ। इमली को थोड़ा सा पानी में भिगो कर रखना है क्योंकि इस रेसिपी में मुझे इमली का पल्प देना है, थोड़ा खट्टा वाला स्वाद आता है इस ग्रेवी में। और दूसरी तरफ देखिए मेरा जो प्याज था वो अच्छे से फ्राई हो रहा है, इसका कलर भी जो है धीरे धीरे चेंज हो रहा है और प्याज पहले से नरम हो रहा है।
तो इसी टाइम पे मैं दे दूँगी इसके अंदर थ्री टीस्पून लहसुन का पेस्ट, मतलब अदरक हम लोग नहीं देंगे इस रेसिपी में, सिर्फ लहसुन का पेस्ट देंगे, garlic paste. तो थ्री टीस्पून इसके अंदर दे के अच्छे से फ्राई कर लेंगे। लहसुन का जो कच्चापन है वो दूर होना बहुत ज़रूरी है, तो उसीलिए इसको तीन से चार मिनट एकदम मीडियम फ्लेम में पका लेंगे। उसके बाद इसका कच्चापन जब दूर हो जाएगा तब मैं एक बड़ा सा इसका टमाटर को ऐसा प्यूरी बना के रखी थी, तो उस टमाटर को भी दे दिया और जो मिक्सी का जार में थोड़ा बहुत बच गया था उसके अंदर भी पानी डाल के उसको भी इसके ग्रेवी के अंदर दे दिया। देखिए अच्छे से मिक्स करके इसको चार से पाँच मिनट तक इसको बॉइल्ड करना है। उसके बाद इसके अंदर दे देंगे सूखा मसाला, दे दिया वन टीस्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून दे दिया मिक्स मसाला जिसको किचन किंग मसाला बोलते हैं, वन टीस्पून दे दिया kashmiri red chilli powder और वन टीस्पून दे देंगे धनिया पाउडर और दे दिया स्वाद के हिसाब से वन टीस्पून नमक। तो इन सारे मसाला ना जले, थोड़ा सा पानी दे के इस मसाले को अच्छे से तैयार करना है। तो इस मसाला जब फ्राई होगा, गैस का फ्लेम को लो टू मीडियम फ्लेम में रखिए और इसको अच्छे से 10 से 12 मिनट तक अच्छे से फ्राई कीजिए। तो ये जितना अच्छा फ्राई होगा, देखिएगा मसाला का कलर जो है वो धीरे-धीरे चेंज होता जाएगा और तेल छोड़ने लगेगा। तो पहले से देखिए मसाला का कलर थोड़ा रेड हो रहा है और तेल भी अच्छे से सेपरेट हो रहा है। मसाला जितना अच्छा फ्राई होगा, ग्रेवी का टेस्ट भी बहुत बढ़िया आएगा। और इधर देखिए जरा मेरा जो इमली था वो अच्छे से पानी के अंदर सॉफ्ट हो गया है, उसका पल्प बना रही हूँ और ग्रेवी के लिए दे दिए इसके अंदर दो ग्लास के करीब पानी। तो आप लोग जैसा ग्रेवी पसंद करते हैं उसी हिसाब से इसके अंदर पानी दे दीजिएगा। उसके बाद जो इमली को मैं पाल्प बना के रखी थी वो इमली का पाल्प को भी एक छन्नी से छान के दे दिया, क्योंकि कभी-कभी नहीं छानने से वो ग्रेवी के अंदर थोड़ा सा इमली का दाना रह जाता है तो अच्छा नहीं लगता है, उसीलिए इसको थोड़ा छान के दे दिया और उसको अच्छे से मिक्स करके इसको बॉइल्ड आने तक थोड़ा वेट करना है। तो बॉइल्ड आने में तीन से चार मिनट तक टाइम लग जाएगा और इसको बॉइल्ड आने के बाद सात से आठ मिनट तक बॉइल्ड अच्छे से करना है। बॉइल्ड अच्छे से जब हो जाएगा तब उसके बाद जो fish को मैंने फ्राई करके रखी थी उस fish को इस ग्रेवी के अंदर डाल देंगे। और इस ग्रेवी के अंदर देखिए इस fish को ज़्यादा देर तक हम लोग पकाएंगे नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा छः से सात मिनट तक एकदम लो फ्लेम में पकाएंगे। इसमें क्या होगा, मसाला का जो फ्लेवर है वो fish के अंदर आ जाएगा और fish का जो टेस्ट है वो भी ग्रेवी के अंदर आ जाएगा। बहुत ही बढ़िया एक टेस्ट निकल के आता है। और ये देखिए कलर जो है कितना बढ़िया आया है। और लास्ट में दे देंगे इसके अंदर हरा मिर्च। हरा मिर्च ज़रूर दीजिए, हरा मिर्च देने से एक अच्छा फ्लेवर आता है। अगर आप लोग इसी टाइम पे चाहें तो आप लोग करी पत्ता भी दे सकते हैं, उसमें भी बहुत बढ़िया स्वाद आता है। तो देखिए अच्छे से fish जो है बहुत बढ़िया से पक के रेडी हो चुका है, मेरा ग्रेवी एकदम रेडी है। तो इस रेसिपी को आप लोग स्टीम राइस के साथ खा सकते हैं, रोटी के साथ खा सकते हैं, पराठे के साथ खा सकते हैं, जिससे मर्जी उसी से खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनता है दोस्तों।
तो आप लोग घर में ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए और मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइए कि आप लोगों को कैसा लगा। अगर अच्छा लगता है रेसिपी को तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत बहुत शेयर कर दीजिए। फिर मिलेंगे दोस्तों एक नया रेसिपी के साथ। तब तक आप लोग बहुत अच्छे रहिए, खुश रहिए। Bye bye.